नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल ज्ञान री बातां। मैं सविता। आज इस वीडियो में हम पाई दिवस पर हिंदी में निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल ज्ञान री बातां को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष संपूर्ण विश्व में पाई दिवस 14 मार्च को मनाया जाता है। पाई का मान 3.14 है, इसलिए 14 मार्च के दिन पाई दिवस मनाया जाता है। पाई यानी बाईस बटा सात एक विकट संख्या है। पाई किसे कहते हैं? पाई एक गणितीय नियतांक है जिसका संख्यात्मक मान किसी वृत्त की परिधि और उसके व्यास के अनुपात के बराबर होता है। इस अनुपात के लिए पाई संकेत का प्रयोग सर्वप्रथम सन 1706 में विलियम जोन्स ने सुझाया। इसका मान लगभग तीन point one four one five nine के बराबर होता है। यह एक अपरिमेय राशि है। पाई सबसे महत्वपूर्ण गणितीय एवं भौतिक नियतांकों में से एक है। गणित विज्ञान एवं इंजीनियरिंग के बहुत से सूत्रों में पाई आता है। गणित विज्ञान और अभियांत्रिकी के कई महत्वपूर्ण फॉर्मूले इस पर आधारित है। ज्यामिति में किसी वृत्त की परिधि की लंबाई और व्यास की लंबाई के अनुपात को पाई कहा जाता है। प्रत्येक वृत्त में यह अनुपात तीन पॉइंट चौदह होता है, लेकिन दशमलव के बाद की पूरी संख्या का अब तक आकलन नहीं किया जा सका है, इसलिए इसे अनंत माना जाता है। पाई दिवस से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। 14 मार्च तीन बटा चौदह, यह तारीख विशेषकर गणित प्रेमियों के लिए विशिष्ट तिथि प्रतिनिधित्व करती है। गणित के एक विशेष चिन्ह पाई का पाई जो कि अनुपात प्रदर्शित करता है वृत्त की परिधि और इसके व्यास त्रिज्या का। यूं तो इस अनुपात की आवश्यकता और इससे संबंधित शोध तो काफ़ी पूर्व से होते आ रहे थे, किंतु इसके इस चिन्ह का प्रयोग सर्वप्रथम 1706 ईस्वी में विलियम जोन्स द्वारा किया गया, लेकिन इसे लोकप्रियता सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में स्विस गणितज्ञ लियोनार्ड यूलर द्वारा प्रयोग में लाना आरंभ करने के बाद मिली। पाई दिवस का विचार सर्वप्रथम उन्नीस में लैरी शो द्वारा प्रतिपादित किया गया। 2009 के पाई दिवस पर यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने इस तिथि को राष्ट्रीय पाई दिवस के रूप में स्वीकार किया। 2010 में गूगल ने इस तिथि पर वृत्त और पाई के चिन्हों को प्रदर्शित करता एक डूडल अपने होम पेज पर प्रस्तुत कर इस आयोजन में अपनी स्वीकृति और भागीदारी भी सुनिश्चित कर दी। इस तिथि के समीपवर्ती एक और तिथि है 22 जुलाई या बाईस बटा सात, जो कि पाई अप्रोक्सीमेशन दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो कि फ्रैक्शन पद्धति में पाई के मान के सदृश। गणित के रोचक तत्वों की श्रृंखला में पाई मिनट को भी शामिल कर लिया जाता है, जब 14 मार्च को एक घंटा उनसठ मिनट छब्बीस सेकंड एएम पीएम पर पाई के सात दशमलवीय मान प्राप्त हो जाते हैं, यानी तीन पॉइंट एक चार एक पाँच नौ दो छः। समस्त विश्व में इस अवसर पर पाई के प्रयोग, महत्व आदि पर चर्चा परिचर्चा का आयोजन करने की परंपरा स्थापित होती जा रही है, जबकि संयोग से प्रख्यात भौतिकविद और चिंतक अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्मदिवस 14 मार्च अठारह भी जिस परमाणु ऊर्जा के रचनात्मक उपयोग का उन्होंने स्वप्न देखा था, आज के परिदृश्य में उससे जुड़ी विनाशकारी संभावनाओं को देखते हुए उनकी मनस्थिति की हम सिर्फ कल्पना ही कर सकते हैं। विज्ञान की उस महान विभूति को नमन। जय हिंद, जय भारत।